मैं Vinay Jain, VIJIL IAS, आज आपके समक्ष फिर से एक नया विषय लेके उपस्थित हूँ। आज का हमारा विषय है, आप देख सकते हैं स्क्रीन पर, और ये उसका एक फिजिकल रूप है। ये एक नोट्स है प्राचीन इतिहास का, आप देख सकते हैं। भारतीय प्राचीन इतिहास जो है आपके MPPSC सिलेबस में जो आपका पाठ्यक्रम है उसमें लिखा हुआ है हड़प्पा सभ्यता से दसवीं शताब्दी तक के इतिहास को आपको पढ़ना है। यहाँ पे सीधा लिखा हुआ है संक्षेप में। इस नोट्स का संकलन मैंने किया है, विनय जैन। मैं आपको अपने बारे में कुछ बता देता हूँ। मैं 95 से कंपटीशन एग्ज़ाम्स में हूँ, ख़ासतौर से सिविल सेवा के एग्ज़ाम्स में मैं इन्वॉल्व रहा हूँ और 2010 से मैं इंदौर में अध्ययन अध्यापन कार्य से जुड़ा हुआ हूँ। मेरा स्वयं का अपना एक कोचिंग है। इस किताब को लिखने की प्रेरणा मुझे टेलीग्राम से मिली, क्योंकि मैं टेलीग्राम पे कुछ प्रश्नों के उत्तर उसके एक निश्चित फॉर्मेट बनाकर आ, शेयर करता था, जिसका मुझे काफ़ी अच्छा रिस्पॉन्स मिला और अभ्यर्थियों की ये मांग थी कि सर इसी तरह से, इसी पैटर्न से इस प्रकार का यदि नोट्स हम लोगों को उपलब्ध हो जाए तो आपका बड़ा जो है एहसान होगा। तो अभ्यर्थियों की इस प्रेरणा से, अभ्यर्थियों की जो मांग है उसको मैंने ध्यान में रखते हुए इस नोट्स का संकलन किया है। इस नोट्स की कुछ हम खूबियों को आज आपके सामने आज आपको हम बताना चाह रहे हैं। सबसे पहले तो ये आता है कि इस नोट्स को आप कहाँ से प्राप्त कर सकते हैं। तो इस नोट्स को आप इंदौर से प्राप्त कर सकते हैं। ये मेरा यहाँ पे पता लिखा हुआ है और आप इसको ऑनलाइन भी आप हमसे मंगा सकते हैं। इंदौर में भी ये किताब सारे बुक स्टॉल्स पर लगभग उपलब्ध है, तो आप वहाँ से इस किताब को प्राप्त कर सकते हैं। इस किताब का जो हमने प्राइस रखा है वो मात्र तीन सौ रुपये है और ये किताब 238 पेज की किताब है। इस किताब में सबसे पहले हमने जो चैप्टर कवर किए हैं उसको अपन यहाँ पे ध्यान से देख लेते हैं। पहला हमारा जो चैप्टर है वो सिंधु घाटी सभ्यता का है, फिर उसके बाद वैदिक सभ्यता है, उत्तर वैदिक काल है, महाजनपद है, संगम युग है, नवीन धार्मिक आंदोलनों का उदय है, मौर्य वंश है, मौर्योत्तर कालीन विदेशी राजवंश है, और फिर मौर्योत्तर कालीन देशी राजवंश है, फिर गुप्त वंश है, फिर उसके बाद गुप्तोत्तर एवं राजपूत काल को एक ही अध्याय में समेट दिया गया है। तो यहाँ पे आप देखेंगे कि ये जो आपके सारे चैप्टर्स हैं ये 20 से 25 पेज में लिखे गए हैं और सारे जो आपके टॉपिक हैं वो प्रश्नोत्तर शैली में लिखे हैं। और मध्य प्रदेश पीएससी में जो आपका अभी पैटर्न है 10, 50 और 200 शब्दों में लिखने का, उसी ठीक उसी पैटर्न पर ये नोट्स हमने बनाया है। आप उसके कुछ नमूने यहाँ पे मैं आपको दिखाता हूँ, देखिएगा। यहाँ पे सबसे पहले मौर्य वंश एक मैंने अध्याय लिया है। यहाँ पे आप किसी भी अध्याय को देखेंगे तो उसमें आपको सेम जो है आपको कंटेंट मिलेगा। यहाँ पे आप देख रहे होंगे प्रथम दृष्टया तो आपको ये लग रहा हो कि बला बहुत वेल स्ट्रक्चर्ड फॉर्म में लिखा हुआ है। जैसे कलिंग युद्ध के बारे में लिखा है तो आप देखिए उसमें हेड्स भी बना दिए हैं मैंने, किनके मध्य हुआ, कहाँ हुआ, कब हुआ, उसका क्या परिणाम हुआ। इस तरह से पढ़ने से क्या होता है, आपको चीज़ें हमेशा याद रहती हैं और आप चाहें तो इसको डिटेल्स भी कर सकते हैं, इसको 50 शब्द में भी आप इसको लिख सकते हैं। इसी तरह से देख रहे हैं आप, ये अर्थशास्त्र का हमने एक दूसरे स्ट्रक्चर के साथ लिखा है। अर्थशास्त्र में जैसे लेखक के बारे में बताया है, फिर विषय के बारे में बताया है, फिर उसकी शैली बताई है, फिर उसकी भाषा बताई है। आप देखिए कितना सिस्टमेटिक लिखा हुआ है हेड्स बना करके। हम तो सभी अभ्यर्थियों से ये चाहते हैं कि वो आपका जो संपूर्ण सिलेबस है उसको इसी तरह से अपने नोट्स वो बनाएं, ताकि एग्ज़ाम के पहले वो उसको ठीक तरह से एक प्रकार से उसको रिवाइज कर पाएँ, रिकॉल कर पाएँ, ज़्यादा से ज़्यादा वो उसको याद कर पाएँ, है ना। तो ये सारी बातें अगर होंगी तो हम परीक्षा में अच्छा परफॉर्म कर पाएंगे। अति लघुत्तरीय प्रश्न जहाँ पे ख़त्म होते हैं वहाँ पर उसके बाद हमने प्रैक्टिस के लिए आपको कुछ यहाँ पे क्वेश्चंस दिए हुए हैं। आप उन प्रश्नों का अभ्यास करके अपनी जो तैयारी है उसको आप जो है जांच सकते हैं, परख सकते हैं। देखिए वही अति लघुत्तरीय प्रश्न है, यहाँ पे करीब हमने 10 प्रश्न दिए हैं और इन 10 प्रश्नों का आप अभ्यास कर सकते हैं। सॉरी, ये 10 से ज़्यादा है, एक्स तक है, A B C D X, करीब 25 से 26 प्रश्न हैं यहाँ पे। अब आते हैं जहाँ पे आपका अति लघुत्तरीय यानी 10 शब्द वाले यानी 3 मार्कर क्वेश्चन खत्म होते हैं, उसके बाद उसी चैप्टर के अंदर लघुत्तरीय प्रश्न जो कि 50 शब्द में आपको लिखने हैं वो शुरू हो जाते हैं। अब आप देखिए किस तरह से इसको लिखा गया है। यहाँ पे लिखा है मौर्यकालीन सामान्य प्रशासन। तो सामान्य प्रशासन के बारे में सबसे पहले बताया गया है कि मौर्यकालीन प्रशासन केंद्रीकृत परंतु लोक कल्याण की भावना पर आधारित था। आप उसका इंट्रो देखिए, ऐसा लगेगा जैसे ऐसे ही हमको एग्जाम में लिखना है। एग्जाम वाली फीलिंग के साथ आप इसको पढ़ सक पढ़ेंगे, है ना। फिर देखिए यहाँ पे जो आपका उसका साम्राज्य था अशोक का, वो कितने प्रांतों में बटा हुआ था, उनकी क्या राजधानियाँ थी, ये हमने एक स्ट्रक्चर के माध्यम से यहाँ दिखाया है। फिर आपने देखा होगा उसका जो निष्कर्ष है या उसका जो अंत हम या समापन करते हैं उत्तर का, वो भी मैं आपको पढ़ के सुनाता हूँ। राज्य के विभिन्न कामकाजों में विशिष्टीकरण लाने के लिए अनेक विभागों की स्थापना की गई थी, जिनके प्रमुख तीर्थ कहलाते थे। यहाँ पे हमने राज्य के साथ क्या बता दिया, उनका प्रशासन का जो एक विभागीय ढांचा था उसकी क्या विशेषता थी, उसके कौन से अधिकारी हुआ करते थे, ये बताया। फिर क्या लिखा है, जिला और आहार के अधिकारी अमात्य कहलाते थे। देखिए आपने एक प्रकार से इन 50 शब्दों में सब कुछ एक प्रकार से उसका सामान्य प्रशासन का आपने परिचय करा दिया है। आप जानते हैं जैसे जैसे आपका वर्ड लिमिट बढ़ता है वैसे वैसे डिटेलिंग भी आपकी बढ़ती जाती है, और जैसे जैसे आपका वर्ड लिमिट कम होता है वैसे वैसे आप संक्षिप्तीकरण की शैली की तरफ जाते हैं, है ना। यहाँ पे देखिए दूसरा प्रश्न प्रांतीय प्रशासन के बारे में पूछा है मौर्य साम्राज्य का। तो सीधा लिखा हुआ विशाल साम्राज्य पांच भागों में बटा था, तो वो पांच भाग कौन से हैं वो यहाँ पे लिखा हुआ है, उनके प्रमुख कौन हैं वो यहाँ पे लिखा हुआ। देखिए इस नोट्स में अगर आप पढ़ेंगे तो आपको कहीं भी कोई भी कंफ्यूजन नहीं होगा, बहुत क्लैरिटी के साथ सारी चीज़ों को लिखा हुआ है। और स्ट्रक्चर बनाने का हमारा जो पर्पज़ है वो ये है कि आपको उसमें एक प्रेजेंटेशन अगर इफेक्टिव होगा तो आपको कहीं ना कहीं पढ़ने में उसमें इंटरेस्ट आता है, अच्छा लगता है आपको। अब जहाँ पर आपके लघुत्तरीय प्रश्न के उत्तर खत्म होते हैं उसके ठीक बाद आपने देखा होगा प्रैक्टिस के लिए यहाँ पे बहुत सारे प्रश्न दिए हुए हैं और इन प्रश्नों का आप अभ्यास करें। और किस तरह से अभ्यास करें कि जो आपने पहले पढ़ा है, यानी ये पढ़ा हुआ है आपने या तैयार किया हुआ है, आपने याद किया हुआ है, उसी आधार पर आप विभिन्न तरह के प्रश्नों को अलग-अलग स्ट्रक्चर के अलग-अलग फॉर्मेट के साथ आप लिखने का अभ्यास करें।
अब जहाँ ये ख़त्म होता है इसी चैप्टर, एक ही चैप्टर के अंदर फिर आपके दीर्घ उत्तरीय प्रश्न का जो है प्रश्न उत्तर शैली में लिखे हुए हैं। ये 200 शब्दों में लिखे हुए हैं। ये 200 शब्द की आप देखिए फॉर्मेटिंग है, किस तरह से लिखा हुआ है कि मगध के उत्कर्ष के कारण बताइए, है ना। तो कारणों में सबसे पहले देखें इंट्रोडक्शन लिखा हुआ है। 16 महाजनपदों में केवल मगध ही उभर कर सामने आया और एक महान साम्राज्य बना, जिसके कुछ प्रमुख कारण इस प्रकार हैं। बहुत संक्षेप में हमने इंट्रोडक्शन किया है और फिर डायरेक्ट हम जो प्रश्न की मांग है उस पर आ जाती है, है ना। आप कारण भी देखिए, आर्थिक कारण, भौगोलिक कारण, राजनीतिक कारण, और फिर उन कारणों के अंदर जितने भी कारण हैं वो सारे बताए हुए हैं। यानी प्रश्न की जो ढा-, प्रश्न का उत्तर का जो ढांचा है और वो कितना आपने देखा होगा एक प्रकार से प्रभावी है, और प्रभावी उत्तर जब आप लिखेंगे तभी आपको अच्छा नंबर मिलेगा। लास्ट हमारा स्लाइड है, इसमें दीर्घ उत्तरीय प्रश्न जहाँ पर ख़त्म होते हैं वहाँ पर आप देखेंगे प्रश्नों का, प्रश्नों, आप प्रश्नों का कुछ अभ्यास कर पाएँ उसके लिए हमने 20-30 प्रश्न दिए हैं। इन प्रश्नों को देने का मकसद ये होता है कि आपने जो विषय तैयार किया है उस विषय में जितने भी संभावित प्रश्न बन सकते हैं उन सबका एक बार आप अभ्यास कर लेंगे तो आपको एग्ज़ाम में कोई परेशानी नहीं होगी, आप कंफर्टेबली वहाँ पर लिख पाएंगे। तो ये हमारी आज की एक हमारे जो नोट्स है उसका मैंने एक रिव्यू आपके साथ साझा किया है। यदि आपको ये रिव्यू अच्छा लगता है तो आप हमारे इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, उसे लाइक करें, और आप कुछ इस बारे में अपने सुझाव देना चाहते हैं तो कमेंट बॉक्स में आप अपने सुझाव दीजिए। Thank you so much.